Hello everyone, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज का जो क्लास होने वाला है ना, बड़ा इजी है। आप देखना कि टेन क्वेश्चन में आप कितना सॉल्व कर पाते हो सही सही, क्योंकि ये इतने आसान है कि आप सिर्फ क्वेश्चन को पढ़कर आंसर कर सकते हो। तो आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे, उससे पहले रिचुअल्स के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे कुछ नाम दिखाई दे रहे होंगे। जी हाँ, इन लोगों ने सही सही आंसर करा है और अब ना बहुत सारे आंसर्स आ रहे हैं, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं। तो आप लोगों को, आप लोगों से यह जानकर अच्छा लगा कि आप कमेंट कर रहे हो, आंसर कर रहे हो, एक्चुअली आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हो। तो देखिए अब इन लोगों के नाम यहाँ से देख सकते हो, विनर्स जो जिन्होंने क्वेश्चन ऑफ द डे का राइट आंसर करा है। तो इन सारे लोगों को टोकरी भर के बधाई, बहुत सारे नाम हैं, सभी लोगों को बधाई। और अगर आप इन सारे लोगों में अपना नाम देखना चाहते हो ना, तो क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर आपको सही सही करना होगा, जो कि मैं वीडियो के दौरान पूछूंगा आपसे। तो चलिए इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। ऑप्टिमिस्टिक जो है वो चीयरफुल होता है। जी हाँ, ये इसका मतलब हो गया कि ये क्या है, साइनो वर्ड है। जी हाँ, ऑप्टिमिस्टिक का साइनो वर्ड क्या हो गया, चीयरफुल। तो ये तो पहला हमने डिकोड कर लिया कि दोनों क्या है, साइनो साइनो वर्ड होगा, यानी कि सिमिलर वर्ड होगा। उसी तरह से पेसिमिस्ट का क्या होगा, मतलब उसी तरह से देखो ये पेसिमिस्ट मतलब होता है वो इंसान जो कि बड़ा ही दुखी रहता हो, निराश रहता हो, नेगेटिव रहता हो। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ग्लूमी, यानी कि A is the right answer. बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। रेप्टाइल जो है लिजर्ड से रिलेटेड है, उसी तरह से फ्लावर किससे रिलेटेड होगा। तो देखिए रेप्टाइल का ही एक प्रकार है लिजर्ड, है ना, छिपकली जो है वो क्या है, रेप्टाइल है। तो फ्लावर क्या होगा, इनमें से कौन सा फ्लावर का नाम है, आपको बस ये चुन लेना है। तो देखिए आपको यहाँ पे दिखेगा डेजी, डेजी क्या है, एक फ्लावर का नाम है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, daisy is the right answer. तो हम लोग जाएंगे किसके साथ, ऑप्शन सी के साथ। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, प्ले जो है एक्टर से संबंधित है, उसी तरह से कॉन्सर्ट किससे संबंधित है। देखिए प्ले मतलब होता है नाटक और एक्टर जो है प्ले करते हैं। तो आपने समझ लिया प्ले जो है क्या है, उसमें एक्टर पार्टिसिपेट करते हैं। तो कॉन्सर्ट में कौन पार्टिसिपेट करता है, तो बिल्कुल आसान सा जवाब है, कॉन्सर्ट जो है म्यूजिशियन करते हैं या फिर सिंगर यहाँ पे रहता तो भी वो सही होता, म्यूजिशियन जो है पार्टिसिपेट करते हैं। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। मैंने कहा ना आज का क्वेश्चन बहुत ही फीका है, बहुत ही आसान है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप APS क्रैक करना चाहते हो और आपके पास अब भी तक पढ़ने के लिए कुछ नहीं है, नोट्स नहीं बना रखे हैं आपने, तो फोर फाइव ज़ीरो, जी हाँ, चार सौ पचास रुपये का आप छोटा सा एक पेमेंट करोगे, आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे एंड हंड्रेड रुपीज़ का जो है आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएगा। तो आप अगर लेना चाहते हो, यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, और वहाँ से आप पेपर ले सकते हो। देखिए स्पंज जो है वो पोरस है, उसी तरह से रबर क्या होगा आपको ये बताना है। तो सिंपल सा जवाब है, देखिए रबर क्या करता है, इलास्टिक होता है, वो खींचता है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए मैंने कहा ना क्वेश्चन आज के बहुत ही ईजी रहने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर बढ़ेंगे। केयरफुल जो है क्वेश्चंस होता है, तो बूस्टफुल क्या होगा, देखिए ये दोनों सिनोनिम्स वर्ड है। उसी तरह से बूस्टफुल क्या होगा, एरोगेंट होगा। तो ए इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर, और सिक्सटीन क्वेश्चन ये रहा, जिस तरह से पेन जो है वो पोएट से रिलेटेड है, तो नीडल किससे रिलेटेड होगा। तो देखो पोएट जो है पेन का यूज करता है, तो नीडल कौन यूज करता है, तो थ्रेड, बटन, स्विंग या फिर टेलर। तो देखिए ये सब सारे जो है ना, नीडल को भी अगर इंक्लूड कर दिया जाए तो ये सारी चीज़ों को यूज करता है कौन, टेलर। तो टेलर हमारा राइट आंसर होगा। नीडल को कौन यूज करेगा, टेलर यूज करेगा, यानी कि D is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सीक्रेटली मतलब हुआ कि बिल्कुल चुपके से, चोरी छुपे, और ओपनली मतलब हो गया बिल्कुल खुलकर, यानी कि यहाँ से यहाँ जो वर्ड आ रहा है ना वो आ रहा है अपोजिट वर्ड। तो यहाँ से उसी तरह से साइलेंटली का अपोजिट वर्ड क्या होगा, साइलेंटली मतलब चुपचाप, there is a no noise, और वहाँ पे क्या होगा, नॉइस होगा अपोजिट वर्ड, तो नॉइजली यहाँ पे आ जाएगा, यानी C is the right answer. बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर। आपके सामने ये रहा, देखिए एम्बेरेस्ड, देखिए ह्यूमिलेटेड रहा। उसी तरह से ये क्या होगा, आपको इसका क्वेश्चन बनाना है। मैंने इसलिए इसको नहीं बताया ताकि आपको अगर किसी का मीनिंग नहीं पता हो ना, तो आप जाएंगे गूगल बाबा की शरण में या गूगल माँ जो बोलो आप, गूगल के शरण में आप जाओगे और वहाँ से इन वर्डों को लिख लीजिए। और देखिए एक बात मैं और बता देता हूँ, ये जो बड़े बड़े स्पेलिंग होते हैं ना, ये एग्जाम में पूछ दिया जाता है और पूछ दिया जाता है कि कौन सा जो है करेक्ट या इनकरेक्ट लिखा हुआ है, तो देख लीजिएगा ध्यान से इन वर्डों को। तो इसका जो फिलहाल राइट आंसर होगा वो आप लोग कमेंट करके क्वेश्चन ऑफ द डे में बताएंगे और नीचे कमेंट करके आप सारे लोग बताइएगा, तो अगले दिन आपका नाम यहाँ पे आएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। देखिए लाइन, लायन जो होते हैं ना, बहुत सारे लायंस के झुंड को, आई मीन ग्रुप को क्या कहा जाता है, प्राइड कहा जाता है। उसी तरह से सोल जो है किसे कहा जाता है, तो मछलियों के ग्रुप को जो है सोल कहा जाता है। एक बात और याद रखिएगा, फिश जो है ना, फिश का फिशेस भी होता है और फिश का जो प्लूरल फॉर्म होता है वो फिश भी होता है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। आर्टिस्ट जो है पेंट करता है, पेंटिंग करता है, आर्टिस्ट का काम है ये। तो सेनेटर का क्या काम है, देखिए एक्चुअली आपको सेनेटर को अगर मैं ऐसे समझा दूं ना कि ये आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो गए, तो आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्या करते हैं, वो बनाते हैं लॉ। क्या बनाते हैं, लॉ बनाते हैं ना। अभी हाल में ही जो फार्मर प्रोटेस्ट हो रहे थे वो कृषि कानून बन गए थे ना, फार्मर लॉज बन गए थे जो कि किसान को पसंद नहीं आए, तो इस लॉ को फिर हटाना पड़ा था। तो फार्मर लॉ वगैरह जो है ये एमपी बनाते हैं ना, उसी तरह से सेनेटर होते हैं यूएस में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, लॉ बनाएंगे, यानी कि B is the right answer. तो चलिए ये छोटी सी क्लास थी, आप लोग इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देंगे चैनल को, और जाते जाते कमेंट करके क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर भी करना है। तो चलिए thank you so much for watching this video, have a good day.